राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, इस बार भाद्रपद मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी, जिसे जया एकादशी या अजा एकादशी के नाम से जाना जाता है 23 अगस्त दिन मंगलवार को है।
इस उपाय को करने से भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी की कृपा से धन संबंधी सभी समस्याएँ दूर होती हैं। इस उपाय को करने से कार्यों में आ रही रुकावटें दूर होती हैं। भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी की कृपा से दुख दर्द से मुक्ति मिलती है। यह उपाय आपको एकादशी की रात को करना है, क्योंकि एकादशी की रात को रात्रि जागरण का विशेष महत्व होता है। इस उपाय को करने के लिए आप एक पानी वाला, जटा वाला नारियल लें। इस नारियल को पानी से धोकर साफ कर लें और एक प्लेट में रख लें और एक साबुत बादाम लें। इसे भी पानी से धोकर आप प्लेट में रख लें। अब अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। एकादशी की रात को भगवान जी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती भी जलाएं। अब भगवान श्री गणेश को प्रणाम करें, भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी को प्रणाम करें। फिर भगवान श्री गणेश और माता लक्ष्मी जी को कुमकुम से तिलक करें और भगवान श्री हरि विष्णु को हल्दी से तिलक करें। अब आप भगवान जी को किसी मिष्ठान का भोग लगाएं। मिष्ठान ना हो तो आप शक्कर का भोग लगाएं। भगवान श्री हरि विष्णु को पीले रंग के पुष्प अर्पित करें। अब एक कटोरी में आप थोड़ी सी हल्दी और कुमकुम लें, उसमें शुद्ध जल या गंगा जल मिलाएं। अब इस कुमकुम हल्दी से आप नारियल के ऊपर एक स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। गणेश पुराण के अनुसार स्वास्तिक को भगवान श्री गणेश का रूप माना जाता है। स्वास्तिक सुख समृद्धि का प्रतीक भी होता है। स्वास्तिक का चिन्ह बनाने के बाद अब आप नारियल को अपने दोनों हाथों में उठाएं। अब इस नारियल को भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी जी को अर्पित करें और बादाम भी उन्हें अर्पित करें। नारियल को श्री फल कहा जाता है। श्री अर्थात माता लक्ष्मी। नारियल माता लक्ष्मी को बेहद प्रिय है और जो माता लक्ष्मी को प्रिय होता है वह भगवान श्री हरि विष्णु को भी प्रिय होता है। एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी को नारियल अर्पित करने से भगवान जी की कृपा और आशीर्वाद प्राप्त होता है और जीवन के सभी दुख, दर्द और तकलीफ से मुक्ति मिलती है। नारियल अर्पित करने के बाद अब आप भगवान श्री गणेश की आरती करें, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की भी आरती करें। नारियल और बादाम को आप रात भर मंदिर में ऐसे ही रखा रहने दें और भगवान जी को आपने जो भोग लगाया है उसे प्रसाद के रूप में अपने परिवार सहित ग्रहण करें। इससे भगवान जी की कृपा प्राप्त होती है।
अगले दिन स्नान करके नारियल और बादाम को भी प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। ध्यान रखें, नारियल के साथ आप भगवान जी को एक तुलसी दल भी ज़रूर अर्पित करें, क्योंकि तुलसी दल के बिना भगवान जी कोई भोग स्वीकार नहीं करते। लेकिन तुलसी दल आप एकादशी के दिन ना तोड़ें। एकादशी से एक दिन पूर्व ही तुलसी दल तोड़कर रख लें। इस उपाय को करने से भगवान श्री हरि विष्णु माता लक्ष्मी जी की कृपा से धन संबंधी सभी समस्याएँ दूर होती हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.